चलेंगे मुख्यमंत्री यूगी आदेते नाच कुछ कह रहे हैं सुनते हैं उड़े गुजरात की मान्य राज्यपाल आदनिय आचाले देव प्रजी भारत सर्कार की किर्सी और किसान कम्या मंत्री मान्य शिवाज सिंग चोहां जी प्रदेश सर्कारले मंत्री मंदल की मेरे बरिष्ट सहयोगी किर्सी मंत्री से सुर्य परताब साही जी किर्सी राज्य मंत्री से बल्देव सिंगोलग जी कारवाणी सवासर किर्सी लद्दा सिष्टान जिन चोहस्पिर प्रदेश की मुठ्य सचीव स्विमरोज कुमार सिंग जी कर्षित पादनायोक्त डॉक्टर देवी सुद्रवेदी जी सेव्ट सचीव किर्षिय और किसान कल्याण मंत्राड़ भारा सरकार डॉक्टर योगिता राना जी मंच परपस्ति अन्य सभी उपस्तित महानु रॉक्टर प्रप्रदेश की राजधाने लखनों में प्राकुर्टिक खेती विज्ञान से समंधित इस छेत्रिय प्रामर सकारेकरम में मैं आज की सकारेकरम के मुख्य थी थी प्राकुर्टिक खेती के लिए जिन्होंने एक बड़े जन्चार्ण अभ्यान को अपनी हाथों में लेकर के इसे सफलता की नई उचाईयां प्रदान की हैं ऐसे आचारे देवपरजी का फिरदे से मैं स्वागत करता हूँ अब नतर करता हूँ आचारे जी ने भारत की रिसी परंप्रा को जो धरती माता की प्रती हम सब के आग्रा को प्राचीन काल से फोराने काल से ही हर भारतवासी को आग्रा ही मनाती रही है उसका प्रतनित करते वे प्राकृतिक खेती के मातिन से इस धरती माता को बचाने के एक संकल्प के साथ आगे बढ़े है मैं कि अगर प्रूच शेटर मैं कि हिमान्चत प्रदीश और गुजरार आजाचारे जी के इन करक्रमों का उधार्न बना हुआ है इस होशर पर मैं सब की और से प्रदेश वास्यों की और से और देश की उज्वड भुश्य की प्रति जो ही देखती आसा भरी निगाहों से आले वड़ता है देखता है उन सब की और से उनका हिर्दे से स्वागत और बिनदन करता हूँ आज नहीं पर भारेश सरकार के मान्य मंतरी किर्शियों किसान कल्यां मानिसी शिवास सिंग चोहां जी भारेश सरकार में मंतरी बनने के उपराई आज उनका लखनो आगमन प्रतंबार भोड़ता है मैं सबसे पहले उनकी आप मन के लिए उनका हिर्दे से स्वागत करता हूँ मतरी इस जैसे राज्य में किर्शी उत्पातर की दर्गों देश के तर सर्वाधिक करने का गौरों भी उनीके उचादिया है पौनाने मतरी इस जैसे राज्य में वाहें के किसादों के कल्यानक ने जो पुट काने किया था अपने मुख्य मंत्री तो कानुने वाजभी देश के नदर उध़रन है और इसी लिए मतरप्रदेश के उनके अनुभो अराज प्राक्रतिक खेटी के साथ किर्शी उत्याज्य में के साथ ग्रामियन दिकास के एक अद्वित मौडल देश की जनता उनके अनुखवत आलाब लेकर के देखना चाहती है और इस दिस से आज उनका भार्ण दर्सन यहां पर आएवे हमारे अनदादा किसानों को प्राप्त हुआ है इस छेटर के विशेश्टियों के साथ इस संब कि हर उत्वरांती का लाब अनुदबादन करने में और उसकी उत्वादन च्छंपा को बढ़ाने में प्राप्त हुआ है लेकिन यह अधुरा सच है अगरा आथ 70 न 21 सदी के भारत के कुछ उन प्राम्तों का जिनोंने अपने अस्करपक राज्यों में न छेत्रों में कारे किया थाओ वहाँ के प्रकृति के द्वारा प्रकृतिक 35 के जाने वाली खेती के और उससे उत्वादन की उस धर्व को देखेंगे तो आपको लगेगा कि वास्तों में जो पिसले सो डेड़ सो गरसों के अंदर देश को बढ़ाया गया तो उसमें कितना अंतर है ऐसे बहुत सारे उधारन हैं आपके सामने और मैं चाहूंगा कि हमें इध्यास के उन पलनों को पलटना ही पड़ेगा क्योंकि जब धरती वास्तिविक प्राकृतिक रूप में थी और उसमें समय के नगू खेती किसानी के कारिक्रम को आगे बढ़ाया गया तो देश के इंदर बहुत सारे छेतर इसके उधारन है जहांपर हारित करांती के पहले वो पादन खेती की ज़्यादा थी इसके बाद कुछ समय के बाद थारा आने के बाद जब उन छेतरों में हरित करांती के बाद आधनिक फटलाइजर, केमिकल और टेस्टिसाइड का उप्योग होना प्रारभ हुआ कुछ समय के लिए हमें उत्पादन बढ़तावा दिखाई तो दिया लेकिन आध उसके दुस प्रभाओं से हम इस जीव स्रिष्टि को बचा पाने में बहुत कपनाई मैसूस कर रहे हैं वो सीधे जहर के रूप में नहीं आ रहा है लेकिन एक स्लो प्वाइसर की रूप में वह हर बेक्ति की धमनियों में घुस्टा जा रहा है और यह केवल मनुस्य के लिए नहीं अभी दो वर्स पहले की घटना था उतर प्रदेश के अंदर हम लोग निराशित को आस्रेस्तल संचालिब करते हैं लगवग हमारे पास बारा लाग से धिक गोवंस निराशित को आस्रेस्तलों में हैं जिन में से ग्यारा लाग का स्प्योस्ता प्रदेश सरकार संचालिब करती है एक लाग बोवंस किसानों को हम लोगों ने मुख्यमंत्री से भागिता योजना के इंतर दे रखा है जिसमें एक किसान को किवल हम चार बोवंस तक ही उन्मन्ने करते हैं हर मेने उसका वेरिपिकेशन होता है गाय सुरक्सित है रिस्त पुछत है की नहीं है अगर है और सुरक्सित है तो हम उसे प्रति गाय हर मेने पंद्रह सो उपी उस किसान को प्रिवार को उपलब्द करवाते हैं चार गाय पर छे अजार उपे मेने हर मेने उसको उपलब्द होते हैं और तीसरी योदना है उकोसित दात्री या बच्ची बच्चे के लिए उस परिवार को इस नजाशित को आशेराशितल से बियाई भी गाये हम उपलंप्त करवाते हैं और बियाई भी गाय उकलब्त करवाने के बाद उस गाय से हम लोग वहाँ पर उस गाय को देने के साथ उस परिवार को एक पर्पिमाँ 15 सो रुपिया भी हम उस परिवार को उकलब्त करवाते हैं इस बिवस्ता को ले जाने के बार जो हम लोग देखते हैं कि काफी अच्छे पैन अमभाई वाने वर्चिन लोगों ने इस पर काम करना प्रारं किया उसके अच्छे धारण में सामने आये लेकिन हमारा अम्रोहा में वो एक निराशित को आसरेस्पल था अचानक वहाँ पर बारा चौदा गाय मर गए हमने लगनों से टीम भेजी आई भी आई बरेली की टीम भी हमने वहाँ भेजी अन्मे विसे सक्यों को भी मैंने भेजा मैंने कभी मौत का कारण किया है अचानक किसी ने जहर तो नहीं दे दिया देखा गया कोई जहर नहीं फिर हमने चारे का परिक्षन करवाया है तो पता लगा कि चारे में फटलाइजर इतना ज़्यादा पड़ चुका था कि उसके बाद उस गाय बरी है और बड़े पैमाने पर इस परकार की घटना है मैं दो तीन बार उत्तरब्रदेश के अलग-अलग जनपदों में इस परकार की घटना है देख चुका हूँ कि कैसे देश के अंदर अपने यहां से कैंसर प्रदेश के अंदर भी देखता हूं आज तो प्रभान मुंत्री मोदी जी के कारण हर गरीब के लिए आयुस्मान भारत में पांचलाक रुपे तक की स्वास्तिर शुड़ाप लब्द्ध ही है लेकिन फिर भी बड़े पहमाने पर मेरे पास लोग आते हैं मुख्यमंत्री राहत को से पैसे के लिए और जो भी मेरे पास एप्लिकेशन आता है हम उसको तदकाल धंडासी उपलब्द भी कराते हैं और मैं देखता हूं सरवादिक मामले कैंसर के होते हैं याद करिए आज से पहले इतना हो दुख्यमंत्री से नहीं था है लोगों की हो सकता है कि आर्थी किस्थितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितिति दोने देख रहे हैं गाउं में जाते हैं युवा लड़कों पर किसी किडिनी फिलॉर हो रही है किसे पॉहाट कीविमारी हो नहीं है कोई देख्ती कैंसर से पीडित हो गया है पहले दिखते थे कि 20-25-30 गाओं में कोई एक ब्यक्ति को बिमार हो जाता था लोग यह मांते थी कैसे हो गया पुरा हाकार मसता था आज एक कौमन पूबन चुका है कारण एक खानपान कहीं लगाई प्रभावी हुआ है इसने नहीं नहीं बिमारियों को चन्व दिया नए पौर तरीके आगे बढ़े हैं और हमें इसके बचाओं का जो एक नया मंत्र प्रधान मंत्री मोदी जी ने दिया है और वह है प्राक्रतिक थेती का मैं धन्यवाद होंगा माने सिर्वाज सिंग चोहांची को और उनकी पूरी टीम को और भारत सरगार को कि प्रधान मत्री मोदी जी ने आज से तीन वर्स पहले प्राक्रतिक खेटी के लिए जिस एक अध्यान को आगे किया खा आज उसकी अच्छे प्रणाम लेखने को मिले है और मैं इस उसर पर गुज़राग के मन्ने राचपाद आजार देवपरज जी का हुर्दे से ने धन्यवाद होंगा कि जब भी हम उन्हें आमन्तित करते हैं वे उत्तरप्देश में आकर के हमारे किरसी विसेश्चों के साथ किसानों के साथ यहां संबाद बनाते हैं उनका मालक दरसन करते हैं और आज इसके बारे में लोगों के मन में एक भाव जाकरत हुआ है वो सच है पहले सुरू सुरू में लोगों के मन में एक भाव था कि क्या होगा कैसे होगा और खास तोपर क्रिसी विसेश्चों के जो थे इसके एक्सपर्ट जो थे उन लोगों में कुछ यादा ही उथा अरे वो ही नहीं सकता है लेकिन आज जब वहाँ उसके डिमस्टेशन को देखते हैं और इसमें जो बताया लिया कि हमें बीज से लेके बाजार तर इसकी प्राकृतिक सुरूप को बनाए रखना होगा और तरुपधेस जैसे राच्य में इसकी ब्यापक सुम्हावना है और तरुपधेस में अगर हम देखें के तो मारे पास खीती योग के जो भूमी है देश की कुर्पिरसी योग के भूमी का लगवट 12 पीस्टी युपी के पास है लेकिन जितनी घुमिय हमारे पास देश की है इसमें 17 भीज़़्दी आवादी रहती है और अब्धरब्धेश किसी देश की पुल किर्शी उत्पादन से सम्साद्रित किर्शियों के भूमिय है हम देश के अंदर बीस भीज़ी खाद्यान का उत्पादन करते हैं प्यार को जन संसादन हमारे पास है लेकिन अब हमें आज की आउसेक्टा की अनुरूप उस क्वालिटी के भी भ्यान देना बढ़ेगा जो हैपिनिस इंडेक्स को सही माईने में जमीनी धरातर पर उतार सके पहरे भारत के बारे में क्या नहाँ आदी कि लोगों के पास साधन कम थे तो आउसेक्टा यह नहीं कम थी आउसेक्टा यह कम थी तो देखती मैं खुसाली ज़्यादा थी और हैपिनिस इंडेक्स को उस भुसाली के साथ जोड़ करके जो हम देखते हैं तो देखती अपने आपने बस्त रे करके विवस्ता के साथ चुड़ा हुआ है अब देखते के कावम है उस सरकार के निर्भडता उसकी नाखे वरावती नाखे वरावत सरकार के निर्भडता लेकिन राश्टी आंदूनन में जो बाद आते हैं तो बढ़ चड़ करके भाग लेता देश की आजादा का प्रस्णुआ तो उसने अपना सब कुछ चोड़ दिया किसी ने प्रेक्टिस चोड़ दी किसी ने खेवी बाड़ी चोड़ दी किसी ने स्कूल चोड़ दिया और कहा देश को आजाद कराना है देश से अपिक्सा कुछ नहीं लेकिन आजादी की मुहिम में बढ़ चड़ करके भाग लेकर के देश की उन लोगों ने उस समय की पीड़ी ने अपने आपको समर्भी भाव के साथ आगे गिया आज हम चाहते हैं सब कुछ देश हमें दे लेकिन हम देश के लिए कुछ नहीं कर पाएंगे यह भाव मुझे लगता है हमें छोड़ना ही पड़ेगा और उस रिष्ट से आज का यह कारिक्रम बहुत महित्वकोर है कि आज की आउसिक्ता है उत्पादन भी बढ़ाना है लेकिन साथ साथ वहाँ जो निक्ती इसका उप्योग करे उसके लिए यहाँ लाबदायक भी हो इसमें हम लोगों को एक नए प्रियास को आगे बनाना है उत्तरप्रदेस सरकार ने इस दिसामे कारे प्रारम किया है हमारे पास उत्तरप्रदेस के अंदर चार किर्षी विश्व विद्याले हैं एक पांचों विश्व विद्याले भी हमारा किर्षी विश्व विद्याले का बनने जा रहा है हमारे पास 89 किर्षी विग्यान केंद्र भी है और दो केंद्रिय किर्षी विश्व विद्याले उत्तर प्रदेश के अंदर संचालित है इस सभी किरसी विश्व विध्यालियों के मात्यम से किरसी विज्यान केंद्र और हर जन्पत में मन्डी समिति को भी हम लोगोंने कह रखा है कि प्राकरितिक खेटी से जो भी प्रॉडक्ट आता है जो भी खात्यान आता है उसके certification के कारेक्टरम को हम लोगों को आगे बढ़ाना है और 20 से इसकी सुरवात होने चाहिए और फिर जब वाजार तक पहुँचे तो उसको तदका certification के साथ जोड़ करके अच्छा दाम मिले उसके लिए हर मंडी में इसके लिए store बनाईए वहां से इसका दाम मिले इसका परचाब परसाद हो और कुछ जगे हम लोगों ने प्रारण किया है हम लोगों ने सभी 6 की 6 गिरसी विश्व विद्यालियों से कह रखा क्या आप अपने सेटिफिकेशन की लैप्स इंप्रूब करिए धंडासी स्टेट गौर्रमेंट आपको उप्लब्ट कराएगा और हम लोगों ने मंटी से लंडासी की विवस्ता के लिए पहले से प्राउधान कर देए भी वहां के तो पहले से लैक्स है उस लैक्स को थोड़ा सा अफग्रेड कर देना है और एक कारिक्टरम भी हम लोग प्रदेश के अंदर चला रहे है अभी यहां पर आचारे जी इस बात को कह रहे थे कुछ देर पहले उन्होंने कहा कि हम लोगों ने गुजरात में एक विश्व विद्याले को किर्शी विश्व विद्याले को प्राकृतिक विश्व विद्याले प्राकृतिक खेती से समंधित विश्व विद्याले की रूप में विक्सित किया है इसमें एग्रिकल्चर का हो, हौटिकल्चर का हो, वेजिटेवल का हो इस सब का उपादन जो भी हो, वहाँ प्राकृतिक पद्दती से हो और इसके लिए प्रसिक्षन और इस पर सोग के कारिक्टरम को हम आगे बढ़ा सकें इस दिस्ट से कारिक्टरम उहां पर उन्होंने प्रारम किया है और यहां पर मैंने किर्शी मंत्री से भी कहा है किसी एक दिस्व वित्याले को हम लोग इसके लिए चेयन करें खास पॉर पर जहां पर तत्काल हम इस कारेक्टरम को आगए बढा सके नो क्वाइमिटिक जॉन यूपी के अंतर हर क्वायमिटिक जॉन में हम लोगों ने एक सेंटर ऑप एक्सलेंस किशी ज्यान तेंद्र को Center of Excellence के रुप में विक्सित करने की कारवाई को आगे बढ़ाया है और हम चाहें कि इसमें हम प्राकृतिक खेटी को प्राकृतिक हॉल्टी कल्चर को प्राकृतिक वेजटेवल को प्राकृतिक पत्वती से इन सभी को हम उसके साथ आगे बढ़ा सकेंगे तो मुझे रखता है कि आज उत्तवर्देश के अंदर किरसी विग्यान के देखने लाइक इस्तिती में बन चुके है 2017 के पहले तो इस्तिती वहाँ पे बड़ी अराजकता किसी थी जंगल हुगे बेते हैं आज हम देखते हैं हर किरसी विग्यान के अंदर में कुछ न कुछ एक्टिविटीस शूरू भी आज वे देखते हैं वाखिर कि वहाँ पर जैसे कुछ भी देखो तो वहाँ पे वाँ कुछ न कुछ किसानों का पर सिक्षन कर रहे हैं डेमोस्टेशन कर रहे हैं हॉल्टी कल्चर के लिए और अग्रिकल्चर के लिए वेजटेवल के लिए या फिर स्री अन्र के लिए या फिर वेटनरी के लिए अच्छा कौनल सो मैंने देखा है आचारे जी की यहाँ पुरुचेतर बुरुकुल में जाकर कि मैंने स्विम देखा कैसे कायग की देशी नसल की ब्रीड को उन्नप नसल में बढ़ा जा सकता है प्राकरती की पद्दती से है कैसे खेती बिप्रीत परस्तितियों में अच्छी हो सकती है गुरुबल वारिमिंग के दुस्परभाव से हम खेती को भी पैसे बचा सकते है ये भी मैंने अपनी आपों के सामने उहां जाकर के देखा है और उसके बाद जब मैं स्विम देखा हूँ तब मैंने अपने किर्शी मंत्री और अपने लोगों को यहां के दिकारियों से भी का मैंने का भी अब आप लोगे एक बार फुरस्त निकाल करके हो कर क्या हो देखो पहले देखो और फिर औरों को दिखाओ तो मुझे लगता उसका नाव हो नाव और आज यही कारण है कि उत्तरब्रदेश जैसे राज्या में एक लाख हेक्टियर एक एकर घूमी में प्राकृति खेपी के प्रति लोगों में जावुक्ता पेता हुई है पुंदेखन के सातों जन्पदों में और बेंगाट जी के किनारे हमारे जो 27 जन्पद है इन सभी जन्पदों में इसके प्रति ब्यापत जन्चागनर का एक कारेक्टरम लोगों ने चला करके इस अभिहान के साथ जुड़े है इसके प्रिणाम अच्छे आएंगे वसरते हम सब अपने विसल से पीछी ने हट करके अभिहान को सफलता की नई उचाई तक महुचाएं आज के सौसर पर मैं एक बार फिर से यहाँ पर आज के समारों के मुख्यतिती आचारे जी का मानिय शिवराज जी का भारत सरकार से आएवे अपने सभी अधिकारियों का यहाँ पर उपस्ति जितने भी हमारे पुलपती गण हैं कृषी विसेशक्य गण हैं अन्दाबा किसान हैं इन सब का इस चेत्रिय प्रामर्श कारिक्रम में हिर्दे से स्वागत करता हूं और विश्वास करता हूं कि हम सब मिलकर के पधान मंत्री मोधी जी के विजन को जमीनी धरातां कर उतार करके भारत के उज्जव भूश्य को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे पाएं कि आप सब के प्रतीश पुरे एक धान के और कारिक्रम के प्रती मेरे शुब कामना हैं धन्यबाद जैजिए बहुत बहुत आपाद धन्यबाद नानियों को समती जी चाहते प्रेदा नानियों को सब्सक्राइब